मुझे दिल्ली कैंट विधानसभा स्थित झरेड़ा गाँव में युवा चौपाल कार्यक्रम में वक्ता के रूप में भाग लेने का अवसर प्राप्त हुआ, जो कि YuvaMorcha BJP जिला KarolBagh द्वारा आयोजित किया गया था। इस कार्यक्रम में दिल्ली प्रदेश BJP उपाध्यक्ष श्री VinayRawat जी भी उपस्थित थे। इस मंच से हमने समाज के विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की और युवाओं को प्रेरित करने के लिए विचार साझा किए। YuvaMorcha के इस प्रयास से हम सभी मिलकर एक मजबूत और सकारात्मक बदलाव की दिशा में काम कर सकते हैं। आशा है कि इस तरह के आयोजनों से युवाओं में नई ऊर्जा और नेतृत्व क्षमता का विकास होगा। भुवन करण सिंह तंवर, एडवोकेट सह संयोजक, दिल्ली प्रदेश भाजपा लीगल सेल।
नमस्कार, रुस्तमे हिंद से मैं भावना शर्मा आपके साथ, और ये एक मीडिया सेंटर है जिसमें कि पल पल की खबर आपको दी जाती है। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं भुवन करण सिंह तंवर, जो कि लीगल सेल के दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष हैं। तो सर बहुत बहुत नमस्कार, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। आपके माध्यम से मैं आज एक बात कहना चाहता हूँ और ख़ासकर मैं ये जो आपका चैनल है जिसके जितने भी व्यूअर्स हैं सबके लिए एक मैसेज देना चाहता हूँ कि जो आज की परिस्थिति बन गई है हमारे दिल्ली में, ये बहुत गंभीर परिस्थिति है और ये ऐसी परिस्थिति है कि हर एक वर्ग, हर एक समाज अपनी व्यक्तिगत चीज़ों से ना परेशान होकर जो सामाजिक उनकी परेशानी और जो उनकी सोसाइटी में परेशानियां बढ़ गई हैं, ये उसके लिए एक बड़ा गंभीर विषय है। दिल्ली में पिछले दो लगभग टर्म से पाँच-पाँच साल के जो दो टर्म्स हैं, इसमें आम आदमी पार्टी की सरकार है और उनके मुखिया अरविंद केजरीवाल, जिन्होंने एक छत्र राज कराया पूर्ण बहुमत पाकर दिल्ली में, एक ऐसा माहौल बना दिया है कि हर एक वर्ग, मैं युवा होने के नाते अगर युवाओं की बात करूं तो हर एक युवा पीड़ा में है और जितने भी शायद चाहे रोजगार की बात करूं, चाहे उनकी डे टू डे कोई भी समस्याओं की बात करूं, या अगर महिलाओं की बात करूं, जैसे महिलाओं को जो पहले बहुत सारी सुविधाएं मिलती थी, महिलाओं की सुविधाओं से वो वंचित हो गई हैं। एक तरीक तरफ तो वो कहते हैं हम कि फ्री बस चला रहे हैं, फ्री सुविधाएं दे रहे हैं, दूसरी ओर उन्हीं महिलाओं की पेंशनें बंद कर दी इन लोगों ने, उन्हीं महिलाओं को जो राशन कार्ड मिला करता था राशन कार्ड बंद कर दिया। तो इस तरीके से हर एक वर्ग, हर एक समाज की इतनी सारी परेशानियां बढ़ गई हैं कि अगर मैं उनकी सूची कोई बनाऊं तो शायद कई पन्ने भर जाएंगे और इनकी समस्याओं का निवारण करने के लिए कोई इनके पास कोई हल नहीं है, क्योंकि इनकी जो सोच है वो सिर्फ वो सोच है कि अपना बंगला बना लो, आलीशान महल खड़ा कर दो। जो इन्होंने एक अपना जो घर था, पहले इन्होंने कहा कि हम घर नहीं लेंगे, गाड़ी नहीं लेंगे, कभी-कभी किसी किसी की कस्में भी खा ली, मगर आज ये स्थिति है कि घर जो गाड़ी जो पहले सीएम लिया करते थे उसको इन्होंने खराब और एक घटिया स्तर का बता के और अपने लिए एक आलीशान महल और लग्जरियस गाड़ियों का जो रेला और जो कॉन्वॉय इन्होंने चलाया है, ये इसका प्रमाण है कि ये मन में लालच रखते हैं। मन में इनके सिर्फ अपना और अपने परिवार का जो एक लालच है वो है। जनता की ये कोई एक तरीके से सुध नहीं लेना चाहते, जनता की भलाई का काम नहीं करना चाहते। आज इस परिस्थिति पे गंभीर हर एक व्यक्ति है और इस बार जो अब माहौल चल रहा है और जैसे जैसे हवा आ रही है, मेरा पूर्ण विश्वास है कि इस बार जनता बदलाव चाहती है, जनता बदलाव के मूड में है और इस बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूर्ण बहुमत से बनेगी और जो भी जैसे भी आज जनता परेशान है, इन सब समस्याओं का निवारण भारतीय जनता पार्टी करने के लिए प्रतिबद्ध है।
तो जैसा कि सर आपने देखा कि चुनाव सर पे हैं और आपने क्या जनहित के कार्यों को सोचा है और क्या जनता की भलाई के लिए आप क्या कार्य करेंगे?
देखिए, पिछले लगभग बावन सालों से मेरे पिताजी करण सिंह तंवर, जो यहाँ इसी दिल्ली कैंटोनमेंट क्षेत्र से लगभग पांच बार विधायक रहे हैं और उन्होंने इस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करा है। अगर मैं जनता के कार्यों की बात करूं तो ये मेरे से बेहतर जनता ही बता सकती है क्षेत्र की क्या-क्या कार्य करे हैं। मुख्य रूप से इस क्षेत्र में जितने भी आप बारात घर देखेंगे, चाहे हमारे क्षेत्र में पांच गांव हैं, पांचों गांव में बारात घर बनवाए, हर एक जगह सड़कें, नाली, खड़ंजे, पेंशन, राशन कार्ड और भी जितनी जन सुविधाओं की जितनी भी अगर मैं चर्चा करने बैठूं तो शायद इतने सालों की सेवा में मुझे नहीं लगता कि ये दिल्ली छावनी का कोई ऐसा घर होगा, ऐसा कोई गली मोहल्ला होगा जहां पर कि काम जो है नहीं करा। और सबसे बड़ी बात यह है, ये सारे काम और ये जितनी भी एक तरीके से एक जो कामों की लहर और झड़ लगा दी, ये सब तब करी जब हमारी केंद्र में सरकार नहीं थी। वो अकेले अपने दम पर एक तरीके से जनता के लिए साफ एक मन में मंशा लेके कि मुझे ये काम करना है, चाहे विपक्ष से उसके लिए लड़ाई करनी पड़ी, चाहे विपक्ष को घुटनों पे टिकाना पड़ा और भी जैसे भी त-, अपने तंत्रों को उपयोग करना पड़ा, उन्होंने वो करके दिखाया जो आज दिल्ली कैंट विधानसभा में इतने टाइम से जो काम रुके हुए थे वो उन्होंने करे। मगर दुर्भाग्य देखिए, पिछले दस सालों से दिल्ली कैंट क्षेत्र में विधानसभा में आम आदमी पार्टी के विधायक हैं। जो काम हो गए तो हो गए, उसके बाद उन कामों का मेंटेनेंस तक नहीं हो रहा है पिछले दस सालों में, और नए काम की तो एक भी शिलान्यास तो मैं क्या बोलूं, वहां की कोई कागज पत्रिका भी ऐसी नहीं निकाली कि काम करने की कोई इच्छा भी जाहिर करी हो। तो
तो भुवन जी का कहना है कि जिस तरह से उनके जो पापा हैं करण सिंह तंवर जी किसी परिचय के मोहताज नहीं है, वो दिग्गज नेता हैं और उन्होंने इतने काम करे हैं, तो आप भी उनके पद चिन्हों पे चल के जनता के लिए काफी कार्य करेंगे। तो सर, आप हमारे दर्शकों को आप लास्ट क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, मैंने उनका एक सिद्धांत अपने जीवन में अपनाया है। उनका ये सिद्धांत है नर सेवा नारायण सेवा। नर सेवा नारायण सेवा मतलब जनता की सेवा भगवान की सेवा। और ये सिद्धांत अपनाने के साथ मेरे साथ एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी आती है, क्योंकि लोगों की अपेक्षा, लोगों की इच्छा ये वही है जो पहले मेरे पिताजी से हुआ करती थी, आज वही अपेक्षा मुझसे कर रहे हैं। तो ये जो भार, ये जो जिम्मेदारी और जो मैंने एक सिद्धांत को मानने की एक जज्बा जाहिर किया है, ये इस चीज का परिणाम है कि लोगों का जो मुझे बेशुमार प्यार मिल रहा है, जो लोगों का एक सहारा मिल रहा है, और लोगों ने ही मुझे प्रोत्साहन दिया कि जब आप इस क्षेत्र में इतने सालों से, आप बाल अवस्था से ही हमारे बीच में रहते हो, आप क्षेत्रीय हो और आप यहीं के रहने वाले हो, आपने खुद वो समस्याओं को महसूस किया है जो हमारी समस्या है वो आपकी समस्या है, क्योंकि क्षेत्रीय होने के नाग-, नागरिक के कारण समस्याओं का जो एक समाधान निकालने के लिए जो एक दायित्व बनता है वो हर एक क्षेत्रीय का बनता है। और मैं क्षेत्रीय होने के नाते सबको ये कहता हूँ कि जहां तक भी मेरा बस चलेगा, जितनी भी मेरी एक तरीके से मेरा, मैं जितना भी सक्षम हूँ उससे बढ़ के मैं सेवा करके और सबकी जो समस्याओं का निवारण करके मैं आप सबको दूंगा।
क्या बात है। तो भुवन जी का कहना है कि नर सेवा नारायण सेवा। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने समय निकाला और हमारे जितने भी दर्शक अब देख रहे हैं आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं यही चाहता हूं कि एक प्रेरणा और एक ताकत के साथ हम आगे बढ़ें और इस बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाएं कि जिससे कि हम एक उज्जवल भविष्य और अपने बच्चों के लिए आगे आने वाले समय में उनका एक अच्छा भविष्य बना के उन्हें हाथ में सौंपे।